हेलो व्रीवान विल्कम प्रिश चैनल ग्यापनी केडमी चले स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का नया चैप्टर जो की बहुत ही ज्यादा यूनिक है और इस चैप्टर का नाम है विधुद्धारा यानि की इलेक्रिक करेंट इस चैप्टर में तो कॉंसेप्ट ठूश ठूश क किसे कहते हैं देखिए पहले समझे धारा किसे भी चीज़ का अचानक धराधर प्रवाहित होने लगना धारा कहलाता है जैसे कि जल प्रवाहित होने लगा तो जल की धारा तेल की धारा दूद की धारा बोली की धारा कोई अचानक बोलने लगा धारा तो वह हो गया बोली की इसका जो एसंट नोन कुथिया में मापते हैं यहां तक कोई दिक्कत नहीं आप लोग को बतारी कि ए 맞는 को पर्वाहित होना आप जान गए लेकिन जब कुझ नहीं रहा था लोग लोग नहीं जानते थें तब उस वक्त माना जाता था कि विधूतधारा जो है ना आवेश के परवाह की दर कहते हैं और आप लुग को बुक में भी डीफिनेशन मिलेगा वह यहीं मिलेगा कि आवेश के परवाहित होने की दर गो कित दरक अब यहां पर एक नया term और नया condition आ गया कि भाई आवेश किसे कहते हैं आखिर आवेश है क्या चार्ज इसको इंगलिस में बोलते हैं चार्ज तीकि आवेश एक परकार की उत्तेजना है उत्तेजना जो कि हर वस्तु में हर तत्तों में पाये जाता है अगर मैं इसको और अच्छे नुकसान पहुचाता यह दूसरों को भी खुदृक्ता कर देता है इसलिए भुजर्ग लोग और वाकि लोग बोलते हैं कि बहुत ज्यादा है आवेश में और ऐसा नहीं है कि जिस इंसान के हाथ में बंगला यानि कि जो इंसान अमीर है उसके पास बंगला है कार है वो इंसान आवेशित नहीं हो रहा है इसका मतलब उसमें आवेश नहीं है उसमें भी आवेश है बस वो आवेशित नहीं हो रहा है अकड नहीं दिखा रहा है वही काम को यूँ चुटकियों में करकर दिखा देता है तो वही काम को दिन भर लगा देता है और उससे वह काम नहीं होता है तो चार्ज समझ में आया है चार्ज तो हर इंसान में होता है और उसी तरह हर तत्तों में हर वस्तु में क्या होता है चार्ज यहन की आवेश होता है ठीके आवेश दो प्रकार का होता है धन आवेश और रीड आवेश, धन आवेश को प्लस से सुचित किया जाता है और धन आवेश को धन आत्मक आवेश या पोजिटिव चार्ज भी कहते हैं, रीड आवेश को माइनस से सुचित किया जाता है और रीड आवेश को घृण और और सब्सक्रांब 16-0 को बुरा काम को अँज्याम देचिया यानि uyorsun मिलकर बनी यहां तक हो गई द्यान को मालूम कि कोई भी वर्सक्तु aur में कि कुछ निवस्तु हर चीज पर माडू से मिलकर बनी होती है इस इस तरह हम लोग का सरीर कोशिकाव से मिलकर बना होता है। उसी तरह हर वस्थू प्रमाडू से मिलकर बनी होती है। प्रमाडू में कितनी चीजे होती है। तीन चीज़े, electron, proton और neutron, अभी हम लोग neutron की बात थटाते हैं, इसी अभी हम बात नहीं करेंगे, जो हम लोग के लिए जरूरी है ना, उसी पर हम फोकस करेंगे, electron और proton पर, देखें, electron पर होता है minus charge, क्या होता है, electron पर minus charge यानिकी रिडावेस, और proton पर होता है plus charge, यानिकी धन ठीके, और एक electron पर कितना charge हो जाता है, कितना रिडावेस होता है, minus का 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलंब आवेस होता है, देखें, आवेस का एसा ही मातरत क्या होता है, कूलंब होता है, यहाँ पर देखें, C लिखी दी हो, कूलंब, जिस तरह हम लोग विदूदारा को ampere में मापते हैं, तो यहाँ पर एक electron पर कितना रिडावेस होता है, 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलंब, यहाँ पर minus क्यों लगा है, क्योंकि electron पर minus charge हो जाता है, इसलिए, proton पर भी इतना ही charge होता है, 1.6 into 10 to the power minus 19 कूलंब, ठीके, बस यहाँ पर minus नहीं रहता है, प्लस रहता है, क्योंकि यह धनावेस है, इ होता है हर वस्तु में धनावेस होता है और जितना धनावेस होता है यान लेकिन जैसे उस तत्यों में electron और proton यान की R際 और धनावेस की मात्रा घड़ बढ़ जाती है, माल ले जे या तो उस वस्तु के रइड़ा-वेस यान की electron घड़ जाएगा, और धनावेस यान की proton बढ़ जाएगा, या फिर electron बढ़ जाएगा और proton घड़ जाएगा, इसके सब चीज को मैं लेंग करूंगी थोड़ा और यहां पर ध्यान दीजिए बात को इसके बाद इसको समझने के बाद आप लोगों को क्या समझाने की कोशिश कर रही हूं मौनलीं तत्वां इसका प्रमारू संक्या होता है 11 और एक क्लूरीन है इसका होर्णी प्रमारू संक्या होता है और संव्ह्यार जैस्वह ऑट गयारह प्र devam workflow होता है उस व्हां सब्सक्राइब और 17 प्रोटॉन होंगे ठीक है अब यहां पर सिर्फ सोडियम पर फोकस किजी एंड़ पर एक 11 इलेक्ट्रोन ने में क्या थे 11 एक 11 प्रोटॉन को क्या किये थे कि एक दुश्रे के बराबर थे लेकिन जैसे ही सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया नियुक्त हो गया था न्यूट्रल क्या हुआ था इस पर कोई आवेश नहीं था अब इसमें से एक एलेक्ट्रॉन का दान हो गया एक एलेक्ट्रॉन में से तो बचा कितना दस एलेक्ट्रॉन अब यह दस एलेक्ट्रॉन दस ही प्रोट्रॉन को क्या करेगा न्यूट्रल करेगा एक क्या हो जाता है धनावी शित्त हो जाता है किसके वज़ influence के निकलने के वज़ा से अब यहां पर देखिए क्लूरे वाप करते इसमें भी 17 सत्र प्र거टॉन को क्या किया है टाल किया है लेकिन अगर ये क्लूरीन एक एलेक्टॉन अपने में जोड ले यानकी electron को क्या कर ले ग्राहण कर ले ले तो 17 ओलै प्था इलेक्ट्राण हो जाएंगे जब ले लेगा तो और 17 का 17個 proton रहे का है तो यहां पर तो 17 को द्हेंगे कि अधिक्ता हो गई इस में हो माइनस यानिकी रिडावेस के दिखता तो यहां पर क्लोरीन पर क्या आ जाएगा माइनस आवेस ठीक है और क्लोरीन क्या हो जाएगा रिडावेसित हो जाएगा ठीक है तो यहां पर आप लोगों को दो चीजे ध्यान देनी है पहली चीज यह कि जब किसी तत्व में क्या होता जब किसी तत्वा से एलेक्ट्रॉन निकलता है यानिकि वह तत्वा अगर एलेक्ट्रॉन का दान करता है तो उस पर क्या आता है प्लास चार्ज आता है यानिकि धनावेशित हो जाता है क्यों क्योंकि एलेक्ट्रॉन को डान करता है एलेक्ट्रॉन को निकाल देता है अपने म चार जाता है क्योंकि वह पहली बात कि जब को एलेक्टरान ग्रहण करे तो उस पर माइनस चारज आज दूशरी बात ध्यान देने वाली यह है कि यहां पर धनावेस सोडियम पर धन आवेस आने का यान कि प्लस चार्ज आने का जिम्मेदार कौन है और यहाँ पर क्लूरींपर माइनस एक शर्च क्या कहई और है झूड़ रहा है जुड रहा है यहाँ उसका जिम्मेदार कौन है लेक्ट्रों निकरात है और कि संक निकल भी सकता है यानकि electron के पास ऐसी power है ऐसे चमता है उसको इतना freedom है कि वह कहीं भी जा सकता है, आ सकता है, सिर्फ electron का परवाह होता है यहां पर proton जो होता है यह बैठे रहता है आराम से, इसका कहीं भी परवाह नहीं होता सिर्फ electron क्या करता है गती करता है और electron परवाह करता है अब यहाँ पर ध्यान दीजे बात electron पर कौन सा charge है रिडावेस तो अगर यहाँ पर electron क्या करता है रिडावेस यहाँ पर जब गती करता है यानि कि जब कोई आवेश गती करता है परवा होता है तो क्या कहते हैं उसे विधूद्धारा तो एलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है परवाहित हो रहा है प्रोट्रॉन तो परवाहित होगा नहीं सिर्फ एलेक्ट्रॉन परवाहित होगा तो आप बोल सकते हैं कि एलेक्ट्रॉन क ठीक है, इलेक्ट्रॉन विड़ावे से, तो वही परवाहित होगा, तो आप इलेक्ट्रॉन के परवाव को विधुद्धारा बोलिए, या फिर आवेश के परवाव को विधुद्धारा बोलिए, बात तो एक ही है, ठीक है, तो यहाँ पर हो गई किलियर बात, अब आगे यहां पर किसी चालक से एकांग समय में गुजरने वाले क्यों आवेश को विधुद्धारा कहते हैं यह भी आप लोगों के बुक में डिफिनेशन मिलेगा देखिए इसका क्या मतलब है चालक का मतलब समझते हैं जिससे विधुद्धारा आसानी से प्रवाइथ हो जाए उसक कितना आवेश गुजरेगा उसी को बोल देंगे हम लोग विधुद्धारा अभी नहीं समझ में आया होगा देखिए ध्यान दीजिए अगर मैं बोलू कि 10 सेकेंड में 10 से चालक से 40 कुलंब आवेश परवाइथ हो रहा है तो एक सेकेंड में कितना आवेश परवाइथ होगा तो आप लोग सिंपली क्या करेंगे जितना आवेश परवाइथ हो रहा है आवेश को समय से भाग देंगे यानि कि 40 बटा 10 कर देंगे और 10 फोर्टी होता है यानि कि 4 और यही जो 4 आ रहा है इसी को बोलते हैं विधूत धारा यानि कि यह एक सेकेंड में जितना आव जितना आवेश गुजरा उसी को क्या बोल दिये विधूत धारा यानि कि इस चालक तार से 4 एंपियर की विधूत धारा परवाहित हुई ठीक है किलियर बात अब देखिए जला ध्यान से आप लोग क्या किये एक सेकेंड में विधूत धारा निकालने के लिए क्या किया आवेश को समय से भाग दे दिये यानकि आवेश बटा समय आवेश बटा समय किये तभी तो यह विधूत धारा निकला ना तो यहां से देखिए विधूत धारा को किस से सुचित किया जाता है आवेश को किस से दिनोट किया जाता है तो आवेश को दिनोट किया जाता है क्य से कैपिटल क्यूं से ध्यान रखिएगा तो आवेश को कैपिटल क्यूं से और समय को तो टी से सुचित किया जता है तो यहां पर आप लोगों के एक फर्मूला बन गया विधूद धारा निकालने का और यह फर्मूला आप लोगों को नहीं भूलना है ठीक है जब भी आप ल मातरक में लिखना है तो और कि रेकिली हो रहे हैं अब मालीजीए सेट में क्या हो रहा है सिर्म्द में क्ने ऑवेस हो तो उसे विधूत धारा एक एंपियर की होगी एक एंपियर प्रवाहित होगी ठीक है किलियर हो गई बात लीजे यहां तक फटफट स्क्रीन सॉट तो यहां तक समझ में आ गया बाकी सारी चीजे हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे तो आज के इस वीडियो में बस इतना हैं मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज